तो हेलो फ्रेंड्स, फाइनली मैं आप लोगों को इस वीडियो में अपवर्तनांक के बारे में बताने वाला हूं। ठीक है, अपवर्तनांक से संबंधित जितने भी मैट्रिक board exam में या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सारा का सारा क्वेश्चन मैं आप लोगों को इस वीडियो में अपवर्तनांक से संबंधित बताने वाला हूं। और मैं आप लोगों को लास्ट में ऑप्शन भी बताऊंगा कि किस तरह से ऑप्शन वाला अपवर्तनांक में जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो फिर देरी किस बात की, इस शानदार टॉपिक को शानदार तरीका से शुरुआत करते हैं। बट उससे पहले यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब ना करें। जब वीडियो समझ में आए, क्वेश्चन समझ में आए, सवाल समझ में आए, तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। फ्रेंड्स देखिए, यहाँ दिया गया है अपवर्तनांक। दसवीं कक्षा मैट्रिक बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। परिभाषा कैसे एग्जाम में पूछा जाता है, देख करके भागिए नहीं, नहीं तो आपको कुछ समझ में आने वाला नहीं है दोस्तों। परिभाषा होता है अपवर्तनांक का, निर्वात में प्रकाश की चाल। निर्वात का मतलब होता है हवा, हवा को हम लोग शून्य भी बोलते हैं दोस्तों। निर्वात में प्रकाश की चाल यानी कि हवा में प्रकाश की चाल और उस माध्यम में प्रकाश की चाल के अनुपात को अपवर्तनांक कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, निर्वात में यानी कि हवा में जो प्रकाश की चाल होती है और उस माध्यम में प्रकाश की चाल के अनुपात को हम लोग अपवर्तनांक कहते हैं। आपको समझ में नहीं आया होगा क्योंकि यहाँ पे माध्यम दिया गया है और आप माध्यम आपको उस माध्यम के बारे में आपको चर्चा नहीं किए हैं, आपको नहीं समझ में आया होगा। जी हाँ, चलिए मैं आप लोगों को एग्जाम्पल से समझाता हूँ, पूरी तरह से समझ में आएगा। मान लीजिए ये अपवर्तनांक है तो निर्वात में प्रकाश की चाल, ठीक है, यानी कि हवा में प्रकाश की चाल कितना होता है, तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड होता है। मैं सब कुछ बताऊंगा, ए टू जेड बताऊंगा, ध्यान से सुनिए। और उस माध्यम में प्रकाश की चाल, उस माध्यम का मतलब ये हो गया, यदि आपको कहता है कि पानी का अपवर्तनांक कितना है निकालिए, तो इस फार्मूला से हम लोग निकालेंगे। हवा में प्रकाश की चाल जो है वो लिखेंगे और पानी में प्रकाश की चाल जो है वो लिखेंगे। मैं आप लोगों को उदाहरण देकर भी समझाऊंगा दोस्तों। इसे आप लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, n बराबर c बट्टा v। यही आपका क्या है तो अपवर्तनांक है। N क्या है तो अपवर्तनांक है, c क्या है तो निर्वात में प्रकाश की चाल है, और v क्या है तो उस माध्यम में प्रकाश की चाल है दोस्तों। तो चलिए आगे बढ़ते हैं कि आखिर अपवर्तनांक में और कैसे और किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। प्रकाश से सघन माध्यम। अब प्रकाश से सघन माध्यम होता क्या है, नहीं समझ में आया होगा, चलिए मैं आपको बताता हूँ। जिस माध्यम में प्रकाश के वेग का परिमाण परिणाम कम हो, जिस माध्यम में प्रकाश के वेग यानी प्रकाश की जो चाल होती है उसका परिणाम कम हो और उस माध्यम का अपवर्तनांक अधिक हो, उसमें प्रकाश की चाल कम हो और उसका अपवर्तनांक ज़्यादा हो और हो होता है, और इसे प्रकाश से सघन माध्यम कहा जाता है। यानी जिस माध्यम में प्रकाश का वेग का परिमाण कम हो और उसका माध्यम का अपवर्तनांक ज़्यादा हो तो उसे हम प्रकाश से सघन माध्यम कहते हैं। ये क्वेश्चन पूछा जाता है अपवर्तनांक में दोस्तों, एग्जाम में कई बार क्वेश्चन इस तरह के पूछ लिए जाते हैं।
अब उसी में अगर हम लोग सघन माध्यम को देख लिए तो प्रकाश विरल माध्यम को देखिए। सघन माध्यम क्या होता है मैं आपको बताने वाला हूं, एग्जाम्पल से सुनिएगा समझिएगा। पहले हम लोग प्रकाश विरल माध्यम को देख लेते हैं। जिस माध्यम में प्रकाश का वेग का परिमाण अधिक हो और उस माध्यम का अपवर्तनांक कम हो तो इसे हम प्रकाश विरल माध्यम कहते हैं और इसी को प्रकाश विरल माध्यम कहा जाता है। नहीं समझ में आया होगा ना। मान लीजिए ये आपका दोस्तों इस पार्ट में आपका हवा है, ठीक है, तो इसमें प्रकाश की चाल क्या होगा, एकदम तेजी से निकल जाएगा, यानी प्रकाश की चाल बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई रुकावट नहीं है, क्योंकि यहाँ तो बीच में हवा है, तो हवा में कैसी रुकावट प्रकाश की चाल को। अब मान लीजिए ये आपका कांच है दोस्तों, क्या है, कांच है, तो इसमें जब प्रकाश की चाल प्रवेश करेगी थोड़ा तो दिक्कत होगा, अनुमान लगाइए। अगर इसमें प्रकाश की चाल चलेगी तो हवा की तुलना में कांच में जो है थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा। तो अगर प्रॉब्लम हो रहा है थोड़ा सा तो वो होगा सघन माध्यम, और जिसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है वो होता है आपका विरल माध्यम। अब आपका क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग देख लेते हैं कि प्रकाश की चाल जो होती है वह हवा में कितनी होती है दोस्तों। तो मैं आपको बता दूं, इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। निर्वात में यानी कि हवा में प्रकाश का वेग होता है कितना होता है, तो तीन गुना दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड। इसी को हम लोग या करके लिखेंगे तो लिखेंगे तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकेंड, यानी एक सेकेंड में प्रकाश की चाल हवा में तीन लाख किलोमीटर तक चला जाता है। सोच लीजिए प्रकाश का वेग कितना ज़्यादा है। जी हाँ, तो चलिए अब लोग हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे बात करते हैं, अपवर्तनांक में ही किस तरह के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। अब ये देखिए आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। कुछ पदार्थों के अपवर्तनांक मैं यहाँ पे लिख दिया हूँ। जैसे पदार्थ में जैसे वायु का अपवर्तनांक कितना होता है तो एक दशमलव जीरो जीरो तीन होता है, एक दशमलव जीरो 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 तीन होता है हवा का, वायु का। और बर्फ, बर्फ का कितना एक दशमलव तीन एक होता है, जल का कितना एक दशमलव तीन तीन होता है, अल और अल्कोहल का कितना एक दशमलव तीन छः होता है, किरोसिन यानी कि तेल, मिट्टी तेल जिसको बोलते हैं, उसका एक दशमलव चार चार होता है अपवर्तनांक, तारपीन तेल का एक दशमलव चार सात होता है, कांच का एक दशमलव पाँच होता है, सघन फिल्ट कांच का एक दशमलव छः पाँच होता है और हीरा का जो है दो दशमलव चार दो होता है। कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि हीरा का अपवर्तनांक कितना होता है दोस्तों। तो आपको याद रखना है कि हीरा का जो अपवर्तनांक होता है वह दो दशमलव चार दो होता है। जिसका भी अपवर्तनांक ज़्यादा होगा, जिसका भी अपवर्तनांक ज़्यादा होगा, फिर से रिपीट किए, मैंने क्या कहा, रिपीट करिए, जिसका भी अपवर्तनांक, जिसका भी अपवर्तनांक ज़्यादा होगा तो समझ लीजिए उसमें प्रकाश की चाल जो है ना वह बहुत ही कम होगा, उसमें प्रकाश की चाल बहुत ही कम होगा। फिर से एक बार दोहरा लीजिए दोस्तों, फिर से एक बार दोहरा लीजिए, जिसमें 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 यानी जिसका अपवर्तनांक ज़्यादा होगा उसमें प्रकाश की चाल जो है ना वह बहुत कम होगा दोस्तों। जिसमें एक बार सुन लीजिए ध्यान से, जिसमें जिसमें यानी जिसका अपवर्तनांक ज़्यादा होगा, जिसका अपवर्तनांक ज़्यादा होगा उसमें प्रकाश की चाल बहुत ही कम होगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ इस तरह के सवाल कई बार एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं और स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं। जैसे यहाँ देख लीजिए, हीरा का अपवर्तनांक इसमें सबसे ज़्यादा है तो हीरा में प्रकाश की चाल सबसे कम होता है। अब हम लोग बात करते हैं निरपेक्ष अपवर्तनांक की, ये भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। निरपेक्ष अपवर्तनांक क्या होता है, तो निर्वात का अपवर्तनांक का मान यानी कि हवा का अपवर्तनांक का मान एक दशमलव जीरो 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 तीन होता है, इकाई मान इकाई माना गया। मान लीजिए कि निर्वात का जो अपवर्तनांक है ना उसका मान इकाई मान लिया गया, कुछ मान लिया गया। इसी कारण से निर्वात के सापेक्ष किसी माध्यम के अपवर्तनांक को उस माध्यम का निरपेक्ष अपवर्तनांक कहा जाता है। निर्वात का अपवर्तनांक मान लीजिए कुछ मान लिया गया तो इकाई मान लिया गया, इसी कारण से निर्वात के सापेक्ष किसी माध्यम के अपवर्तनांक को उस माध्यम का निरपेक्ष अपवर्तनांक कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब ऑप्शन मैं आप लोगों को दिखाता हूं कि एग्जाम में किस तरह के ऑप्शन आपको पूछे जाते हैं, पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा। ऑप्शन देखिए आपको एग्जाम में किस तरह से पूछे जाते हैं। किसी माध्यम का अपवर्तनांक मान लीजिए एन है और इसमें प्रकाश का वेग सी है तो क्या होगा। अगर इसमें प्रकाश का वेग सी है तो क्या होगा। देखिए इस तरह से आपको ऑप्शन एग्जाम में दे दिया जाएगा और आप कंफ्यूज हो जाएंगे। मैंने अभी अभी आपको बताया था कि दोस्तों इसका ऑप्शन किस तरह से एग्जाम में पूछा जाता है। तो दोस्तों किसी माध्यम का अपवर्तनांक अगर एन है और इसमें प्रकाश का वेग अगर सी है तब जो है आपको, मैंने आपको एन बराबर बोला था कि वहाँ पे आपका सी बट्टा भी होता है, लेकिन यहाँ पे अपवर्तनांक दे दिया गया है और उसका वेग दे दिया गया है, तब पूछता है इसमें क्या होगा स्थिरांक का मान। तो स्थिरांक का मान जो होगा तो वह आपका ए हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। दोस्तों इस तरह के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और देखिए दूसरा का क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है, किसी माध्यम का अपवर्तनांक होता है, अगर किसी माध्यम का अपवर्तनांक कितना होता है, कैसे होता है, अगर इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाए तो ध्यान से देख लीजिए। सैन आई बटे सैन आर, हमेशा आई ऊपर होगा आर नीचे होगा, बस आपको कॉस में नहीं चला जाना है। साइन में सैन आई बट्टे साइन आर, यानी कि ऑप्शन नंबर जो है इसका ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगर अपवर्तनांक से संबंधित आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। तो उम्मीद करता हूं कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक करना, ना पसंद आया हो तो डिसलाइक करना, और पसंद आया हो तो अच्छा कमेंट करना। चैनल पर नया आया हो तो सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबाना मत भूलना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।